Hello friends, welcome to Doubtnut. Doubtnut की क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। तो जैसे कि अगर हम बात करें तो आपको मालूम है कि हम पढ़ रहे हैं surface area and volumes, और ये surface area and volume का आपका लेक्चर नंबर फोर है। वैसे तो ये चैप्टर काफी बड़ा है, काफी सारी एक्सरसाइजेस हैं, क्वेश्चंस हैं, लेकिन हमने कोशिश करी है कि शॉर्ट फॉर्म पर आपको पूरा का पूरा चैप्टर बढ़िया तरीके से आपको समझा सके। तो इस लेक्चर में स्पेशली अगर मैं बात करूं तो सारे बच्चों को प्रॉब्लम आती है फॉर्मूलाज को लर्न करने के लिए, क्योंकि अगर आपको अच्छे तरीके से फॉर्मूला लर्न है तो ये मान के चलिए कि अस्सी परसेंट प्रॉब्लम तो आपकी सॉल्व हो जाती है। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आज लेकर के आया हूं आपको माइंड मैप्स के थ्रू भी फॉर्मूले कैसे आप लर्न कर सकते हैं वो भी आपको बताऊंगा। साथ ही साथ आप क्या एक्टिविटी घर में अप्लाई कर सकते हैं फॉर्मूलाज को बढ़िया तरीके से लर्न करने के लिए, वो भी हम आज के इस लेक्चर में आपका सीखने वाले हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। चैप्टर प्रोग्रेस में आपको मालूम है कि जो भी सॉलिड फिगर्स हैं उनके surface area and volume के बारे में हमको पढ़ना है, ठीक है बच्चों। देन अगर मैं बात करूं तो mind maps and volume of solid figures पर हम इस लेक्चर में आपका बात करेंगे। चलिए, तो पहले तो बच्चों आपको इस तरीके से सारे फॉर्मूले अपनी नोटबुक पर एक जगह पर लिख लेने या पेज में लिख लेने, ताकि आप जहां भी बैठ करके पढ़ाई करते हैं उस स्टडी टेबल पर एक पेज में लिख करके इन फॉर्मूलाज को पेस्ट कर लीजिए। दिन भर में दो से तीन मिनट का टाइम निकाल करके सिर्फ एक बार इनको पढ़ बस लो, आप देखेंगे कि विद इन वीक आपको फॉर्मूले बहुत अच्छे तरीके से लर्न हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपने सभी surface area and total surface area के फॉर्मूले नोट कर लिए। उसके बाद बच्चों अगर मैं बात करूं तो आप वॉल्यूम के जितने भी फॉर्मूला आते हैं उनको भी ऐसे ही आप रिमेंबर कर सकते हैं। तो ये फॉर्मूले लर्न करने की आपके एक पास एक टेक्निक हो गई, ठीक है बच्चों। तो एक जगह पर लिख लेना और बढ़िया तरीके से उसको लर्न करना है। देन बच्चों माइंड मैप्स के थ्रू, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं कि एक पूरा पेज में आपने सभी फॉर्मूलाज का एक माइंड मैप बना लिया कि पहले आपने बात करी क्यूबॉइड की, तो टोटल सरफेस, यानी कि अगर मैं बात करूं तो total surface area, curve surface area and volume. तो इस तरीके से टेबल या ब्लॉक्स बना करके आप क्यूब एंड क्यूबॉइड के surface area के फॉर्मूला और इसके फॉर्मूले आप वॉल्यूम के फॉर्मूले यहां पर नोट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि सभी फॉर्मूले आप यहां पर इस तरीके से लिख कर सकते हैं और ये इनको बार बार रिवाइज करते रहो। अगेन आपने देखा सिलेंडर है बच्चों हमारे पास, ठीक है, तो सिलेंडर का आपने तो, तो यहां नहीं कि सिलेंडर का आपने total surface area, curve surface area and volume, इसको भी अच्छे तरीके से आपने नोट डाउन कर लिया। उसके बाद अगर आपके पास कोई हॉलो सिलेंडर है, है ना, हॉलो सिलेंडर जिसके पास एक मोटाई है, थिकनेस है, ठीक है बच्चों, तो ऐसे हॉलो सिलेंडर का आपने आउटर रेडियस कैपिटल आर ले लिया, इनर रेडियस स्मॉल आर ले लिया, और थिकनेस थिकनेस आउटर रेडियस में से इनर रेडियस को माइनस कर दो तो वो थिकनेस आ जाती है, ठीक है बच्चों। तो कर्व surface area हमारे पास ये हो गया एंड टोटल surface area हमारे पास ये हो गया, एंड देन आपके पास वॉल्यूम। तो ये सारी की सारी चीजें हॉलो सिलेंडर के वॉल्यूम्स पर आ जाते हैं। मैं आपको मौका देता हूं कि आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप लोग आराम से इनको खुद भी एक पेज पर बना सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए इस पार्ट का स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए।
इस पूरे का स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है ताकि आप बढ़िया तरीके से इसको रिवाइज कर सके। चलिए, तो ये बच्चों आपने स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा। अब इसके बाद नेक्स्ट पार्ट, जैसे कि राइट सर्कुलर कोन है, उसका total surface area, curve surface area, volume, slant height कैसे फाइंड करनी है, सारे के सारे फॉर्मूले आप एक पेज पर इस तरीके से राइट डाउन कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, स्फीयर की हम बात करें तो स्फीयर का भी total surface area, curve surface area and volume आप एक पेज पर बढ़िया तरीके से नोट डाउन कर लिया। हेमी स्फीयर का भी इस तरीके से आपने लिख लिया। फिर हॉलो स्फीयर की जब बात करेंगे तो होलो स्फीयर में हमने उसकी एक्सटर्नल रेडियस को कैपिटल आर, इनर रेडियस को स्मॉल are अगर कंसीडर किया है तो इस तरीके से जो कर्व surface area बनेगा आपके पास हॉलो हेमी स्फीयर का, वो क्या बनेगा, external curve surface area plus में इंटरनल कर्व surface area. तो इस तरीके से आपने अप्लाई कर दिया। टोटल surface area में आपने curve surface area plus upper ring और इस तरीके से आपने ऐड करके यहां पर निकाल लिया। ठीक है बच्चों, और वॉल्यूम। तो ये सारी की सारी चीजें बच्चों आपको बढ़िया तरीके से लर्न कर लेनी है। ठीक है बच्चों, तो ये माइंड मैप्स का भी स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए ताकि आप लोग बढ़िया तरीके से इसको भी लर्न कर पाए। ठीक है, चलिए यहां तक बच्चों अगर आपको समझ में आ गया है तो अब हम मूव करते हैं अपने टॉपिक पर, जैसे कि हम वॉल्यूम ऑफ सॉलिड फिगर्स पर बात कर रहे थे। तो उससे पहले एक छोटे से क्विज करेंगे, आप लोग का नॉलेज टेस्ट करेंगे। तो जल्दी से सारे बच्चे रेडी हो जाइए और कमेंट बॉक्स में आप सभी को अपना आंसर लिख करके बताना है। आप सभी बच्चे अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है बच्चों, the radii of two cylinders are in the ratio two by three and their heights are in the ratio five by three, the ratio of their volume. उनके वॉल्यूम का रेशियो क्या होगा? ठीक है बच्चों, चलिए देखिए, रेड हमारे पास रेशियो दे रखा है, उनकी रेडियाई का, हाइट्स का रेशियो गिवन है, वॉल्यूम का रेशियो बताना है। जल्दी से करेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करो और सिलेक्ट करके सबमिट पर क्लिक करिए। बताइए बच्चों क्या आंसर आएगा, जल्दी से सभी बच्चे बताइए क्या आंसर निकल करके आएगा। तुरंत कमेंट बॉक्स में आंसर लिख करके बताना है। जैसे कि मैं देख रहा हूं काफी सारे बच्चे आंसर कर भी रहे होंगे। ठीक है, तो अब बच्चों समझते हैं कि किस तरीके से इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना है। देखो, आपको वॉल्यूम का रेशियो फाइंड करना है दो सिलेंडर्स के, तो आपको जैसे कि मालूम है, ठीक है, जैसे कि आपको मालूम है कि भाई pi R one square H one upon में pi R two square into में आपके पास एच टू। तो पाई से पाई आपने कैंसिल कर दिया। अब अगर मैं यहां पर देखूं तो R one upon R two का, आर वन अपॉन में are to का होल स्क्वायर इंटू में आपके पास एच वन अपॉन में इंटू में आपका एच टू। ठीक है बच्चों, तो R one upon R two अगर आप यहां पर देखो तो टू बाई थ्री का होल स्क्वायर मतलब कि ये बनेगा फोर बाई नाइन और H one upon H two का मतलब हो गया आपके पास फाइव बाई थ्री। तो बच्चों ये ट्वेंटी अपॉन में ट्वेंटी सेवन हमारे पास रेशियो आएगा। कितना आएगा? ट्वेंटी अपॉन में ट्वेंटी सेवन। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर बी अगर आपने कमेंट बॉक्स में लिखा था तो ये एकदम सही आंसर था। ठीक है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The surface areas of two spheres are in the ratio वन बाई टू, एक दो स्फेयर है उनका surface area मतलब कि four pi R one square equal to four pi R two square. ठीक है बच्चों, इनका रेशियो कमेंट बॉक्स में आंसर आपको करना है कि इनका रेशियो बच्चों आपके पास वन बाई टू दे रखा है, तो वॉल्यूम का रेशियो क्या होगा, रेशियो ऑफ their volume. चलो बच्चों कमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिख करके बताइए कि इनके वॉल्यूम का रेशियो क्या निकल करके आएगा, इनके वॉल्यूम्स का रेशियो क्या निकल करके आएगा बच्चों, कमेंट बॉक्स में आंसर करिए। बिल्कुल सही, बहुत ही सिंपल है। चलो आओ देखते हैं बच्चों, सिंपल सा फोर पाई से फोर पाई कैंसिल, आप देख सकते हो कि आर वन अपॉन में are to हमारे पास वन अपॉन में स्क्वायर रूट टू बनता है। क्या बनता है? वन अपॉन में स्क्वायर रूट टू बनता है। अब आपको वॉल्यूम का रेशियो फाइंड करना है, तो आपको मालूम है कि four by three pi R one cube upon में four by three pi R two cube. देखो फोर बाई थ्री पाई से फोर बाई थ्री पाई हमारे पास कैंसिल आउट। ठीक है बच्चों, चलिए तो अब R one upon R two का अगर क्यूब निकालें तो वन, देखना one upon square root two का होल पावर थ्री आएगा, तो मतलब कि वन अपॉन में आपके पास two whole power three two square root two, तो one upon two square root two option number B इसका भी राइट आंसर है। क्लियर है बच्चों, ऑप्शन नंबर बी इसका भी राइट आंसर है। तो इस तरीके से क्वेश्चन थे कुछ क्विजेस के। चलिए अब बच्चों जैसे कि क्वेश्चन आपके पास, इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आइए सभी बच्चे अपना पूरा का पूरा फोकस इस क्लास पर रखें, बातचीत में ज्यादा ध्यान न दें, क्योंकि बातचीत करने के लिए बहुत समय रहता है, पढ़ने के लिए अगर क्लास में आए हो तो केवल पढ़ाई ही करनी है। ठीक है, तो पूरा का पूरा फोकस यहां पर रखिए, नोटबुक लेकर के बैठिए और जो भी मैं बता रहा हूं उसको नोट करते चलिएगा साथ के साथ। ठीक है, the diameter of a metallic ball is 4.2 centimetre. एक मेटेलिक बॉल है, बॉल बोल दिया मतलब कि स्फेरिकल बॉल की बात कर दी हमने, तो इसका डायमीटर आपके पास 4.2 सेंटीमीटर है, तो मतलब कि अगर रेडियस की बात करेंगे तो 4.2 अपॉन में 2 मतलब कि 2.1 सेंटीमीटर तो हमारे पास मेटेलिक बॉल की रेडियस आएगी। क्या आएगी बेटा? Radius. What is the mass of the ball? आपको बॉल का मास फाइंड करना है। If the density of the metallic metal is 8.9 gram per centimetre. अब यहां पर बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है कि सर ये डेंसिटी दे दी, अब डेंसिटी का मतलब क्या होता है? बेटा फिजिक्स में आप पढ़ करके आए हो कि जो मास होता है हमारे पास एक्चुअल में किसी भी बॉडी का जो मास होता है वो क्या होता है बच्चों, डेंसिटी इनटू में उसके वॉल्यूम के इक्वल होता है। डेंसिटी इनटू में बच्चों उसके वॉल्यूम के इक्वल होता है। ठीक है, डेंसिटी इनटू में वॉल्यूम के। तो अगर मुझे इस मेटेलिक बॉल का मास फाइंड करना है, ठीक है, है ना बच्चों, मास मतलब कि जो उसका वेट है एक तरीके से, वो क्या होता है बच्चों, डेंसिटी इनटू में वॉल्यूम के इक्वल होता है। ठीक है, तो अगर आपको मास फाइंड करना है तो डेंसिटी आपके पास गिवन है 8.9, तो वॉल्यूम आपको पहले निकालना होगा। तो अगर रेडियस 2.1 है तो सबसे पहले बच्चों अगर आप वॉल्यूम फाइंड करेंगे तो वॉल्यूम क्या आएगा, आपको मालूम है कि मेटेलिक बॉल है तो इसका वॉल्यूम होगा फोर बाई थ्री इंटू में पाई और इंटू में आपके पास r to the power three. तो यहां से सॉल्व करेंगे फोर बाई थ्री पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन और इंटू में अगर आप देखो तो रेडियस कितनी है टू पॉइंट वन इंटू में टू पॉइंट वन इंटू में टू पॉइंट वन। मैंने पॉइंट हटाया यहां पर टेन, इधर पर भी टेन और इधर पर भी आपका टेन आ गया। ठीक है बच्चों, तो आप थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करते हैं, कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे। तो यहां से क्या बनेगा, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो थ्री टाइम्स में यहां पर आपका ये हो गया। ठीक है बच्चों, अब देखना यहां से किया आपने टू को मल्टीप्लाई किया इलेवन, टू से डिवाइड किया इलेवन को और यहां पर टू फाइव जा टेन बन गया, यहां पर फाइव आ गया आपके पास। अब अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो जल्दी से कैलकुलेट करिए और कैलकुलेट करके सिंपल करके आंसर फाइंड करिए। देखिए बच्चों, ज्यादा कोई मुश्किल काम नहीं है यहाँ पर, अगर आप ध्यान से देखो तो इलेवन थ्री जा आपके पास थर्टी थ्री है और उसके बाद ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन का जो स्क्वायर है हमारे पास फोर फोर वन होता है, फोर फोर वन। ठीक है बच्चों, तो ये फोर फोर वन हो गया। अपॉन में अगर आप देखें तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, ओके, एंड दो जीरो आपके पास और है तो टू थाउजेंड। तो बेसिकली इसको आप डिवाइड कर लो अब, तो आंसर आपका इजीली आ जाएगा। जल्दी से पहले वॉल्यूम निकालिए। तो वॉल्यूम बच्चों सॉल्व करने पर thirty eight point thirty eight point eight zero eight centimetre cube आएगा। ठीक है बच्चों, इसको सिंप्लीफाई करोगे, सॉल्व करोगे तो वॉल्यूम आपके पास कितना निकल के आएगा, thirty eight point eight zero eight centimetre cube. ठीक है, अब इसको कैलकुलेट आप इजीली कर सकते हैं। चलिए अब यहां पर अगर मैं बात करूं, ये तो वॉल्यूम आ गया, आपको फाइंड क्या करना है बच्चों, मास फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है बच्चों, आपको मास फाइंड करना है। तो मास क्या हो जाएगा, वॉल्यूम है आपके पास thirty eight point eight zero eight into में आपके पास डेंसिटी हमारे पास गिवन है बच्चों, कितनी डेंसिटी आपके पास क्वेश्चन में दे रखी है eight point nine gram पर सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है बच्चों, तो डेंसिटी आपने एट पॉइंट नाइन यहां पर मल्टीप्लाई कर दिया। अब बच्चों इसको मल्टीप्लाई करो और आपको वेट निकालना है। चलिए मल्टीप्लाई करिए, बताइए वेट क्या निकल के आएगा। चलिए तो ये आपके पास 345 मल्टीप्लाई करके 345 पॉइंट आपके पास 3912 ग्राम, इतने ग्राम बच्चों आपके पास इसका मास निकल करके आएगा। ठीक है, मल्टीप्लाई कर लो बच्चों तो 345.3912 ग्राम बच्चों आपके पास आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये हमारा आंसर होगा, नोट कर लेना। ठीक है बच्चों, 345.3912 ग्राम आपके पास यहां पर आंसर आ जाए। देखो एक छोटी सी टिप्स एडवाइस यहां पर देना चाहूंगा। देखो बच्चों, अभी आप लोग ये क्लास देख रहे हैं, मैं नहीं चाहता कि इस लेक्चर के दौरान पर मैं आपको एक एक चीज कैलकुलेट करके मल्टीप्लाई करके दिखाऊं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि भाई ये लेक्चर आप जल्दी से देखिए, उसके बाद आप क्वेश्चंस की बढ़िया से प्रैक्टिस करो।
कैलकुलेशन, ये मत सोचो कि कैलकुलेशन के लिए कोई आपको एकदम से सॉल्ट ट्रिक यहां पर अप्लाई करनी है। जो ट्रेडिशनल मेथड आपको मालूम है उसी मेथड को अप्लाई करिए जो आप जिसमें परफेक्ट हैं। ये कहते हैं ना, आपने एक मूवी देखी होगी, कौन सी मूवी थी? एक मैथ मूवी थी आपकी, चांदनी चौक टू चाइना। देखिए आपने अक्षय कुमार की एक मूवी थी, ठीक है। तो उस मूवी में एक देखा था आपने कि भाई आखिरी में वो जीतता वही है जो उस शॉट को, उस चीज को लेकर के वो परफेक्ट होता है। इतने सालों से उसने जिस चीज की प्रैक्टिस कर रखी होती है ना, वो उसी चीज की वजह से जीतता है। तो कैलकुलेशन भी जिस तरीके से आपकी प्रैक्टिस है, कुछ स्पेशल टिप्स होती हैं, अगर होंगी तो मैं बीच में शेयर करता रहूंगा, अदरवाइज ट्रेडिशनल मल्टीप्लाई करो और आंसर निकालो, उसके अलावा कुछ भी नहीं। लेकिन मल्टीप्लाई करते टाइम थोड़ा ध्यान जरूर देना है, कैलकुलेशन में गलती होगी तो देखो मार्क्स कटेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। चलिए आगे पर बच्चों बात करते हैं। क्वेश्चन है the diameter of the moon is approximately one fourth of the diameter of the earth. ठीक है बच्चों, जो मून का डायमीटर है वो अर्थ के डायमीटर का वन फोर्थ है। Okay, what fraction of the volume of the earth is the volume of the moon. ठीक है बच्चों, अर्थ और मून के वॉल्यूम का फ्रैक्शन क्या होगा आपको बताना है। ठीक है बच्चों, ठीक है, what will what is the fraction of the volume of the earth is the volume of the moon. Moon और अर्थ के वॉल्यूम का फ्रैक्शन आपको बताना है। चलो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आई थिंक काफी सारे बच्चों का आंसर आने भी लग गया है। ठीक है, मुझे मालूम है ऑलरेडी आप लोग काफी बच्चे पढ़ करके बैठे हुए हैं। ठीक है, बढ़िया है। ठीक है, आप लोग चाहें तो बच्चों डाउटनट ऐप पर हमारी रेगुलर क्लासेस भी होती हैं। ठीक है, जो बच्चे केवल यूट्यूब पर आ रहे हैं और बाकी क्लासेस नहीं देख पाते, बेटा डाउटनट ऐप पर रेगुलर क्लासेस आपके लिए चलती हैं, तो उन क्लासेस में आइए, वहां पर भी आपको बढ़िया से रिवीजन भी करवाया जाता है, हर टाइप के क्वेश्चन भी सॉल्व करवाते हैं। तो आपके पास टाइमिंग है कि एक क्लास, पहली क्लास 8:15 AM morning पर होती है। ठीक है, दूसरी क्लास अगर हम बात करें तो आपका 11 AM पर होती है। थर्ड क्लास अगर मैं बात करूं तो आपकी इवनिंग 5 PM पर होती है। ठीक है, और इस तरीके से ये ऐप पर है जो हमारी क्लासेस चलती रहती हैं, तो आप लोग उधर भी ज्वाइन करिए। ठीक है, और अगर ऐप पर आप क्लासेस देखते हैं तो बहुत ही बढ़िया बात है। चलिए स्टार्ट करते हैं। डायमीटर ऑफ द मून, सबसे पहले अगर मैं यहां पर सपोज करूं कि let suppose let suppose radius of moon, अगर मैं आपसे बोलूं रेडियस ऑफ मून, ठीक है, स्मॉल आर, ठीक है, and let suppose radius of earth, ठीक है बच्चों, अर्थ की रेडियस अगर मैं बोलूं तो कैपिटल आर है। ठीक है बच्चों, सपोज रेडियस ऑफ मून हमारे पास स्मॉल आर है एंड रेडियस ऑफ अर्थ हमारे पास कैपिटल आर है। ठीक है बच्चों, रेडियस ऑफ अर्थ हमारे पास कैपिटल आर। अब देखिएगा यहां पर ध्यान से समझिए इस चीज को कि जो हमको वॉल्यूम की बात कर रहा है, पहली कंडीशन कि जो मून का डायामीटर, ध्यान समझना, मून का डायामीटर यानी कि मान लो उसका टू आर जो है वो वन फोर्थ है किसके, अर्थ के डायमीटर के, मतलब कि टू आर के। तो मतलब कि सिंपल सी बात, रेडियस जो है वो वन बाई फोर है आपके पास अर्थ की रेडियस की। इतनी सी बात हमको दे रखी है। तो आपको वॉल्यूम फाइंड करना है, तो वॉल्यूम ऑफ अर्थ अगर मैं यहां देखूं, वॉल्यूम ऑफ मून अपॉन में वॉल्यूम ऑफ अर्थ अगर यहां पर निकालूं तो क्या बनेगा, वॉल्यूम ऑफ मून अपॉन में वॉल्यूम ऑफ अर्थ। देखिएगा बच्चों, तो ये बेसिकली आपके पास क्या बनेगा, वॉल्यूम ऑफ मून अपॉन में वॉल्यूम ऑफ अर्थ। तो बेसिकली क्या निकल के आएगा, तो सबसे पहले मून का वॉल्यूम क्या होगा हमारे पास, जैसे कि आपको मालूम है four by three pi into में आर क्यूब होता है बच्चों। क्या होता है, फोर बाई थ्री इंटू में पाई आर क्यूब होता है। देखना मैं वॉल्यूम ऑफ मून अपॉन में वॉल्यूम ऑफ अर्थ निकाल रहा हूं यहां पर, तो ये क्या बनेगा बच्चों, फोर बाई थ्री इंटू में आपके पास पाई आर क्यूब बनेगा, और वॉल्यूम ऑफ अर्थ अगर आप देखो तो फोर बाई थ्री इंटू में पाई कैपिटल आर क्यूब बनेगा। क्या बनेगा बच्चों, कैपिटल आर क्यूब बनेगा। ठीक है, आपको मालूम है कि जो स्मॉल आर है वो one upon four capital R है। तो पहली बात फोर बाई थ्री से फोर बाई थ्री कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, तो small R upon capital R का होल क्यूब बचा। तो यहां से सॉल्व करेंगे बच्चों तो क्या निकल के आएगा, ध्यान से समझिएगा, small R equal to one by four capital R, ठीक है, यानी कि ये बना one by four capital R और डिनोमिनेटर में ऑलरेडी कैपिटल आर है होल पावर थ्री, तो आर से आर कैंसिल आउट, वन अपॉन में सिक्सटी फोर इसका आंसर होगा। क्या आंसर होगा बेटा, वन अपॉन में सिक्सटी फोर इसका आंसर आएगा। क्लियर है? तो बिल्कुल सिंपल तरीके से आप यहां पर अर्थ का, वो मून का और अर्थ के वॉल्यूम का रेशियो निकाल सकते हैं। ठीक है बच्चों, ये हमारे पास निकल के आ गया। क्लियर है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लेंगे, आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है बच्चों, a hemispherical tank is made up of an iron sheet one centimetre thick. Thick एक हेमिस्फेरिकल टैंक है जो एक आयरन सीट से मिलकर के बना है, जिसकी जो थिकनेस है वो वन सेंटीमीटर है, कुछ इस तरीके से आप ऐसे बोल सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो जो हमारे पास हेमिस्फेरिकल टैंक है वो कुछ इस तरीके से आपका बना हुआ है। ठीक है बच्चों, okay. If the inner radius is one metre, जो इनर रेडियस है बच्चों हमारे पास, इनर रेडियस जो आपके पास है वो कितनी है, वन मीटर, और थिकनेस की अगर हम बात करें तो वो कितनी है आपके पास, वन सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, इनर रेडियस की बात करो तो वन मीटर है और थिकनेस की बात करो तो वन सेंटीमीटर है, ठीक है बच्चों। Then find the volume of the iron used to make the tank. आपको बताना क्या है कि भाई इस टैंक को बनाने के लिए कितना आयरन आपका यूज में आएगा, ठीक है बच्चों। देखिए आयरन क्या है, आयरन हमारा ये वाला पार्ट है, ठीक है, ये सब आयरन है, ये सब पूरा आयरन वाला पार्ट है, ठीक है बच्चों। और ये कैसा है हमारे पास, इस टाइप का एक आयरन है, मतलब कि ऐसे आयरन सीट से बना है बच्चों। तो ध्यान समझिएगा, हम क्या करेंगे कि अगर मैं यहाँ पे देखूं तो एक्सटर्नल रेडियस अगर देखें तो कितनी बनेगी, स्मॉल आर वन मीटर है और थिकनेस है वन सेंटीमीटर, तो वन प्लस में one centimetre equal to one upon में हंड्रेड, ठीक है बच्चों। तो ये क्या बन गया आपके पास, वन प्लस में पॉइंट जीरो वन, तो ये बन गया आपके वन पॉइंट जीरो वन, ठीक है। तो ये एक्सटर्नल रेडियस one point zero one है और इनर रेडियस आपके पास वन मीटर है सब, ठीक है बच्चों। ये किसमें है आपका, मीटर में, वन मीटर, ठीक है। चलो ये हमारे पास एक्सटर्नल। तो सबसे पहली बात बच्चों अगर हम देखें तो वॉल्यूम ऑफ आयरन यहां पर क्या आएगा, volume of iron used to make tank, used to make the tank, used to make the tank, tank को बनाने में कितना आयरन आपका यूज में आएगा, ठीक है। Volume of iron used to make the tank कितना आएगा बच्चों, जल्दी से बताइए। Two by three, two by three, अच्छा हेमिस्फेरिकल है तो टू बाई थ्री अप्लाई करेंगे। कई बार बच्चे जल्दबाजी में यहां पर फोर बाई थ्री लिख करके गलती कर देते हैं, तो हेमिस्फेरिकल टैंक है तो टू बाई थ्री लिखेंगे, तो टू बाई थ्री हो गया, ठीक है बच्चों, इंटू में पाई। अब आप देखिए अगर मैं पूरे बाहर की रेडियस की हेल्प से अगर वॉल्यूम फाइंड करूं और इनर की रेडियस की हेल्प से वॉल्यूम फाइंड करूं, तो दोनों वॉल्यूम का जो डिफरेंस होगा वो थिकनेस वाला जो मेटल बचा उतनी का वॉल्यूम आ जाएगा। तो two by three pi capital R cube minus में आपका two by three pi into में स्मॉल आर क्यूब. तो सॉल्व करते हैं बच्चों, तो यहां से क्या आएगा आपके पास, ध्यान से समझिएगा, ये आपके पास निकल के आया बच्चों, देखिएगा टू बाई थ्री पाई, ठीक है बच्चों, टू बाई थ्री पाई, और उसके बाद यहां पर बना आपके पास कैपिटल आर क्यूब माइनस में स्मॉल आर क्यूब. बस इनकी वैल्यूज आपको पुट कर देनी है। तो यहां पर आपके पास क्या बनेगा, टू अपॉन थ्री इंटू में पाई, कैपिटल आर मतलब कि one point zero one to the power three, ठीक है, और माइनस में one point zero one to the power, sorry minus में स्मॉल वन का क्यूब, माइनस में तो केवल स्मॉल वन है, सॉरी स्मॉल वन बोलो, वन का क्यूब केवल होगा, वन का क्यूब। चलो बच्चों ठीक है, सॉल्व कर लो। तो वन पॉइंट जीरो वन कितना आएगा, वन हंड्रेड वन का क्यूब, मतलब कि आपके पास ये बना हंड्रेड का क्यूब प्लस वन का क्यूब प्लस में थ्री हंड्रेड, ठीक है, इंटू में वन हंड्रेड वन। चलो तो ये बना आपके पास one two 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 six zero plus one और ये आपके पास बना थ्री जीरो थ्री और डबल जीरो, ठीक है। तो बेसिकली यहां पर कितना बन गया, one zero three zero three zero one, यही बना बच्चों, वन फिर zero three zero three double zero three zero three double zero यहां पर वन, ये हमारे पास आ गया वन हंड्रेड वन का क्यूब, ठीक है। अब पॉइंट है तो यहां पर कितने प्लेसेस के बाद, सिक्स प्लेसेस के बाद, तो two two four and two six, one point zero one. तो बेसिकली अगर मैं यहां पर देखूं तो मैं क्या लिखूंगा, लिखूंगा टू बाई थ्री इंटू में पाई, और यहां पर कितना आएगा बेटा ध्यान समझिएगा, ये आपके पास वन पॉइंट जीरो थ्री, देखिएगा one point zero three zero three zero three आपके पास and zero one, zero one minus में वन, तो ये आपके पास बना टू अपॉन थ्री इंटू में पाई, और वन सब्ट्रैक्ट करोगे तो आ जाएगा आपके पास zero point zero three, zero point zero three, फिर अगेन जीरो थ्री और उसके बाद जीरो वन, ठीक है, ये आपके पास आया, ठीक है बच्चों। इसको आप सिंप्लीफाई कर लो, पाई की वैल्यू आप यहां पर चाहो तो, अब इसको तो मैं इरेज कर देता हूं, ये ऑलरेडी मैंने कर ही लिया, ठीक है बच्चों। अब यहां पर आप चाहो तो पाई की वैल्यू को पुट कर दो, ठीक है, तो पाई की वैल्यू को यहां पर पुट कर दोगे तो कितना आ जाएगा, टू बाई थ्री इंटू में आपके पास थ्री पॉइंट वन फोर रख दो, ठीक है बच्चों, ठीक है, और इंटू में आपके पास यहां पर जीरो पॉइंट, देखिएगा यहां पर वैल्यूज को रख दी zero point three zero, zero point zero three zero three zero, again three zero one, ठीक है। इन वैल्यूज को रख दीजिए बच्चों और कैलकुलेट करके आंसर निकाल लीजिए, कितना आंसर आ जाएगा इसका। चलिए ठीक है बच्चों, तो इसका आंसर हमारे पास कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट आपके पास जीरो पॉइंट आपके पास जीरो और यहां पर six three four eight metre cube, इतना वॉल्यूम आपके पास आ जाएगा। कितना आ जाएगा बच्चों, zero point zero six three four eight metre cube आपके पास ये वॉल्यूम निकल करके आ जाएगा, ठीक है बच्चों। तो अब इसको आप इजीली यहां पर सॉल्व करके इतना वेरीफाई कर सकते हो। अप्रोक्सीमेट यहां लिख देता हूं बेटा, अप्रोक्सीमेट इतना ही आएगा, अप्रोक्सीमेट आपका कुछ इतना ही आएगा, ठीक है बच्चों। तो मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट करके आंसर निकालना, अप्रोक्सीमेट बच्चों आपके पास इतना ही निकल करके आएगा, ओके, अप्रोक्सीमेट इतना ही हमको निकल करके आ जाएगा, ठीक है बच्चों। तो एक बार कैलकुलेट करके वापस से क्रॉस चेक भी कर लेना, कहीं कोई गड़बड़ हो तो सही भी कर लेना, ठीक है। आई थिंक इतना ही आएगा, ठीक है। टू बाई थ्री पाई के वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर और यहां पर सब्ट्रैक्ट कर दिया तो हमारे पास इतना ही निकल के आएगा थ्री जीरो थ्री जीरो वन। चलो ओके, तो इस तरीके से अप्रोक्सीमेट वॉल्यूम आपके पास ये निकल के आएगा। क्लियर है, समझ में आ गया, कोई डाउट यहां पर?
ओके, क्लियर है? चलो भाई अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, ठीक है। जल्दी जल्दी कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, मेन यही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन आपके पास, a dome of a building is in the form of a hemispherical from inside, ठीक है बच्चों, हेमिस्फेरिकल फ्रॉम इनसाइड। ओके, अच्छा डोम का मतलब आप समझ सकते हो, आप लोगों ने मंदिर वगैरह देखे होंगे, मंदिर वगैरह के ऐसे पिलर वगैरह होते हैं बच्चों, और उस पिलर पर अगर आप ध्यान से समझिए तो इस तरीके से गुंबद बनी होती है ऐसे, ठीक है बच्चों, और यहाँ पर इस तरीके से फिर कुछ बना होता है, ठीक है, यहाँ पर लिखा होता है इस तरीके से, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा, कई जगहों पर देखा भी होगा, मंदिरों वगैरह, मंदिरों वगैरह में इस तरीके, इसको हम डोम बोलते हैं, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं आपका डोम, हेमिस्फेरिकल डोम होता है। मंदिरों में आप देखते हैं ना ऐसे इस तरीके से करके यूं करके बना भी होता है, ठीक है। तो इसी के बच्चों हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, a dome of a building is in the form of a hemisphere from inside, inside से एक हेमिस्फीयर है बच्चों। It was whitewashed at the cost of rupees, it was whitewashed at the cost of rupees 4989.60. If the cost of whitewashing is 20 rupees per square meter, ठीक है बच्चों, कॉस्ट ऑफ व्हाइट वॉशिंग क्या है बच्चों, 20 rupees per square meter, then find the inside surface area of the dome, आपको डोम का इनसाइड surface area निकालना है, and volume of the air inside the room dome, तो डोम के अंदर पर कितनी एयर होगी उसका वॉल्यूम निकालना है। चलो तो सबसे पहली बात अगर हम यहां पर ध्यान से देखें तो जो कॉस्ट ऑफ व्हाइट वॉशिंग होता है, ध्यान समझिएगा, एक्चुअल में मैंने आपको प्रीवियस क्लासेस में भी यही चीजें समझाई भी थी कि फॉर एग्जांपल आपको व्हाइट वॉश करना है तो किस एरिया पे व्हाइट वॉश करना है वो एरिया निकाल लो, उसके बाद व्हाइट वॉशिंग की कॉस्ट क्या है वो कॉस्ट उससे मल्टीप्लाई कर दो, तो टोटल व्हाइट वॉशिंग की कॉस्ट क्या आएगी वो निकल के आ जाएगी, ठीक है। मतलब कि पहले ये निकालो कि जिस एरिया, जिस पोर्शन में आपको व्हाइट वॉश करना है उसका एरिया इनटू में पर मीटर स्क्वायर या पर यूनिट स्क्वायर जो कॉस्ट है वो उसकी मल्टीप्लाई करोगे तो टोटल कॉस्ट आएगी, ठीक है। तो वही चीज यहां पर दे रखी है, यहां पर टोटल कॉस्ट आपके पास दे रखी है। देखना बेटा, आपको डायरेक्टली यहां पर टोटल कॉस्ट दे रखा है कि 4989.60 रुपीज आपके पास टोटल कॉस्ट दे दिया, ठीक है। उसके बाद आपको दे रहा है कि कॉस्ट ऑफ व्हाइट वॉशिंग, और गिवन है बच्चों कि जो कॉस्ट ऑफ व्हाइट वॉशिंग जो है, कॉस्ट ऑफ व्हाइट वॉशिंग जो आपके पास दे रखा है वो कितना दे रखा है, यहां पर दे रखा है बच्चों twenty rupees per square metre, twenty rupees per metre square, ये कॉस्ट ऑफ व्हाइट वॉशिंग दे दिया आपके पास। Cost of white washing twenty rupees per square metre and the total cost is four thousand nine hundred eighty nine point six zero rupees, ये आपके पास दे दिया। ओके, अब यहां पर अगर आप ध्यान से समझिए इस लॉजिक को तो क्या बनेगा, ध्यान से समझना कि भाई टोटल कॉस्ट जो होता है वो क्या होता है, अंदर पर डोम पर करना है तो जो कर्व वाला पार्ट है, कर्व surface area, उसके एरिया पर आप व्हाइट वॉश करोगे तो टोटल कॉस्ट बनेगा आपके पास कर्व surface area इनटू में जो पर मीटर स्क्वायर कॉस्ट है वो कितनी है, ट्वेंटी रुपीज इनटू में आपका ट्वेंटी। तो ये आपके पास तो क्या आ गया बच्चों, जो टोटल कॉस्ट होगी वो कर्व surface area इनटू में ट्वेंटी के इक्वल होगी। ठीक है बच्चों, कर्व surface area इनटू में ट्वेंटी। ठीक है बच्चों, तो ये आपके पास यहां से निकल के आएगा। ठीक है बच्चों, अब अगर मैं यहां से निकालूं तो कर्व surface area क्या निकल के आएगा, कर्व surface area, वो भी इनर, यहां पर लिख लो इनर कर्व surface area. ठीक है बच्चों, इनर कर्व surface area हमारे पास क्या निकल के आएगा, देखो टोटल कॉस्ट है four thousand nine hundred eighty nine, eighty nine point six zero upon में twenty rupees per square metre cost है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो यानी कि अपॉन, अपॉन में आपके पास कितना आ गया, ट्वेंटी आ गया। चलो तो सॉल्व कर लेते हैं, पॉइंट हटाया तो यहां पर दो जीरो आपके और आ गए। ठीक है बच्चों, या पॉइंट हटाओ तो ऑलरेडी यहां पर सिक्स जीरो लिखा हुआ है, तो आप बेसिकली चाहो तो ऐसे लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। खैर <clears throat> चलो दो जीरो आप हटा लो तो यहाँ पर डबल जीरो आ जाएंगे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आ जाओ, तो इधर से आप देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब यहां से अगर हम डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू से कर लो तो बनेगा टू टू जा फोर, फिर ये बनेगा टू फोर जा एट, टू नाइन जा एटीन, टू फोर जा एट, टू एट जा सिक्सटीन। ठीक है बच्चों, अपॉन में हंड्रेड है तो ये कितना बन गया two forty nine point four eight metre square. ये आ गया आपके पास। क्या आ गया बच्चों, इनर कर्व surface area जो हमको निकल के आया, inner curve surface area two forty nine point four eight metre square निकल के आया। कितना आ गया बच्चों, two forty nine point four eight metre square आपके पास इनर कर्व surface area आ गया। ओके, अब ये inner curve curve surface area आ गया। ठीक है, अब यहां से आपको क्या निकालना है, ठीक है, ये तो हमारा पहला पार्ट कंप्लीट हुआ, inside surface area of the dome. Inside surface area, सिर्फ surface area की बात कर रहा है तो मतलब कि हम केवल कर्व surface area की बात करेंगे। ठीक है बच्चों, चलो तो inside surface area of dome कितना आ गया हमारे पास, ठीक है, बंद तो होगा नहीं ऑब्वियस है, तो इस तरीके से आपके पास ये आ गया two forty nine point four eight metre square. ठीक है, अब उसके बाद volume of the air inside the room, inside the dome. अब डोम के अंदर पर कितनी एयर है इसका वॉल्यूम निकालना है। तो सबसे पहली बात डोम का देखो, इसका मतलब क्या है कि अगर मैं आपसे पूछूं जिस रूम पर आप बैठे हुए हो इस रूम में कितनी एयर है, तो भाई सिंपल सा आंसर आप क्या बोलोगे, भाई जितना इस रूम का वॉल्यूम है ना, जितना इस रूम का वॉल्यूम है उतनी ही एयर इस रूम पे होगी। ठीक है, जितना इस रूम का वॉल्यूम है। तो इसके हेल्प से आप क्या करोगे बेसिकली कि आपको मालूम है कि भाई डोम क्या है हमारे पास, इसका कर्व surface area क्या होता है हमारे पास, टू पाई आर स्क्वायर की वैल्यू है two forty नाइन पॉइंट में फोर एट, ठीक है बच्चों। तो यहां से भी आप इसको आर की रेडियस फाइंड करनी है, तो टू से इसको कैंसिल करते हैं तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फोर जा one twenty four point seven four आ गया, ठीक है बच्चों। और पाई की वैल्यू यहां पर रख देते हैं बच्चों, तो आर स्क्वायर बराबर one twenty four point seven four और पाई की वैल्यू आपने क्या रखी, सेवन अपॉन में आपके पास ट्वेंटी टू, ठीक है। तो यहां पर एक बार और डिवाइड करके आप चेक कर लो क्या निकल के आ रहा है, ठीक है। टू से डिवाइड किया तो यहां पर इलेवन आया, अगेन टू से किया तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू टू जा फोर, पॉइंट में टू थ्री जा सिक्स, टू सेवन जा फोर्टीन, ठीक है। ओके, यहां से निकल के आया इलेवन से अगर हम डिवाइड करते हैं बच्चों तो, तो अराउंड अगर हम यहां से देखें तो इसको सॉल्व करेंगे तो आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चलो इलेवन से डिवाइड हो रहा है क्या हमारे पास, इलेवन फाइव जा चेक करते हैं तो इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव हो गया, यहां पर कितना आ गया आपके पास फाइव टू सेवन, ठीक है। इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, ठीक है बच्चों, सेवेंटी थ्री था तो फोर, ओके इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन, चलो भाई तो ये आपके पास बन गया कितना five point six seven, five point six seven हो गया। तो आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आर स्क्वायर की वैल्यू ये हमारे पास कितना आ गया फाइव पॉइंट में आपका सिक्स सेवन आ गया, कितना आ गया बच्चों, एक सेकेंड, ठीक है, फाइव पॉइंट सिक्स सेवन इंटू में आपके पास सेवन कर दो तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, ठीक है, और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फोर्टी टू में आपने फोर ऐड कर दिया तो फोर्टी सिक्स हो गया बच्चों, क्लियर, कैरी आया फोर, और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में फोर ऐड कर दिया तो आपका थ्री नाइन, तो three thirty nine point six nine, ठीक है बच्चों। अब इसका अगर आप यहां पर स्क्वायर रूट निकाल लो, ठीक है बच्चों, तो thirty nine point six nine का स्क्वायर रूट आपके पास कितना निकल के आएगा, फाइंड करो, ठीक है बच्चों। Thirty nine point six nine का अगर स्क्वायर रूट आप निकालते हो तो बेसिकली इसका स्क्वायर रूट निकालो थ्री नाइन सिक्स नाइन, तो पहले सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स कर लो यहाँ पर, तो यहाँ पर आपके पास आया थ्री और फिर यहाँ पर पॉइंट ये सिक्सटी नाइन आ गया, और सिक्स प्लस सिक्स यहाँ पर ट्वेल्व कर लो, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो कितना आएगा, थ्री से करते हैं तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री, चलो तो सिक्स पॉइंट थ्री, तो रेडियस बच्चों हमारे पास यहाँ पर सिक्स पॉइंट थ्री आ गई, रेडियस सिक्स पॉइंट थ्री आ गई। आपको फाइंड क्या करना है, वॉल्यूम, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा बच्चों, वॉल्यूम हो जाएगा हमारे पास टू बाई थ्री इंटू में पाई आर क्यूब, आर हो गया हमारे पास कितना सिक्स पॉइंट थ्री, रेडियस कितना हो गया बच्चों, रेडियस हो गया हमारे पास यहां पर आपका सिक्स पॉइंट थ्री का होल स्क्वायर, कितना हो जाएगा सिक्स पॉइंट थ्री का होल स्क्वायर। सॉल्व करोगे और सॉरी होल क्यूब होगा ना बेटा, 6.3 का होल क्यूब। अब इसको सॉल्व करके आंसर आप खुद निकालेंगे, ठीक है बेटा, इसको सॉल्व करेंगे और आंसर आप खुद निकालेंगे। तो 6.3 की पावर 3, इस तरीके से आप क्या करोगे, सॉल्व करके आंसर इसका खुद निकालोगे। ओके, तो ये बेसिकली बच्चों एक कॉन्सेप्ट थे जो कि मैंने अभी आपको यहां पर डिस्कस किए, ठीक है। आई होप आपको बढ़िया तरीके से समझ में आया होगा। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है? बस कैलकुलेट करना, पाई की वैल्यू 22/7 रख करके कैलकुलेट करो, आंसर आपके सामने आ जाएगा। क्लियर है? चलो भाई, तो ये हमारे पास कुछ क्वेश्चन थे, ठीक है। अब बच्चों आपको ऐसे ही क्वेश्चंस की, ढेर सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए ताकि ज्यादा से ज्यादा कॉन्सेप्ट आप सीख सकें, ठीक है बच्चों। चलिए ओके, तो बच्चों अब नेक्स्ट क्लास में हम ऐसा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके लिए लेकर के आएंगे। तो मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, thank you so much to all of you.